वेलकम टू माई चैनल मैटी हट एंड आज हम बात करने वाले हैं पोली इथाइदिन गिलाइकोल 3355 के बारे में क्या इसके यूज हैं क्या डोज हैं एंड क्या साइड इफेक्ट है सब कुछ जानेंगे आज हम इस वीडियो में वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पर पहली बारा हैं तो प्लीज चैनल को सस्क्राइब कर ले एंड वीडियो को लाइक कर ले चैनल को सस्क्राइब जरूर कर ले क्योंकि आप में से 85% लोग ऐसे हैं जो वीडियो को तो देखते हैं पर चैनल को सस्क्राइब नहीं करते तो आप सभी लोगों से रूग परण करने के लिए किया जाता है इसका जादतर इस्तमाल कॉंस्टिपेशन की समस्या सरजरी के टेम पर चूंस्टिपेशन होता है उसमें या फिर प्रेग्नेंसी उसमें भी हम दे सकते हैं या कोई patient hospitalized है यानि क्या हुदा है hospitalized मतलब जैसे कि की कोई पेशिंट भरती है तो उसमें काफी सारी है विए अंटिवाइटिक चलती है जिसकी वेश से कॉंस्टी पेशन की समश्या होने लगती है तो उस इस्तिति में पॉली थाइडिन ग्लाइकॉल दे सकते हैं और इसका इस्तमाल हम फिशर में भी कर सकते हैं और पाइल्स में इसका इस्तमाल हम करते हैं जो पॉली थाइडिन ग्लाइकॉल होता है यह एक तरीके की सिंठेटिक सुगर होती है अगर हम बात करें इसके मोड ऑफ एक्शन के बारे में यानि यह काम कैसे करती है तो यह जो है ओस्मोसिस के प्रोसेस पर काम करती है यह क्या करती है कि जब ह थोड़ा पानी छोड़ देती है जिससे की फीकल जो है स्मूथ हो जाता है और जो असानी से किसी पेशेंट को अराम से निखल जाता है अगर बात करें जो पॉली थाइडिन ग्लाइकॉल है यह एक तरीकी की लैकसील लेटिव प्रोपर्टिव सो करता है जिसका ज्यादा त करें इसके side effect के बारे में कहीं क्या के side effect हो सकते है side effect में कोई इतने ज्यादे नहीं है vomiting हो सकती है तो किसी patient को यह diarrhea की condition हो सकती है यह nosia भी हो सकता है अगर बात करें इसकी dose के किसकी डोस हमें कितनी कितनी लेनी चाहिए तो जनरल इसको आप पांच से दस ग्राम या एक ये दो चम्मच पानी के अंदर बोलके आप असानी से दे सकते हैं अगर आप बिलकुल आपको एक्षाम डोस जाने हैं तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं मैं उसका रिप्लाई कर तो ये 200 ml की 200 g के आसपास का आपको 200 या 205 रुपे के बीच में किसी medical stone पर मिल जाएगा I hope you like this video, thank you for watching this video